पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आज मघा नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी के तु है आज के जन में जातक सुन्दर, धनी, माता पिता के भक्त, सुखी वा एश्वारे वाले होते हैं ऐसे जातक अस्पष्टवादी, हिम्मती, मगर भावुक, शिग्र क्रोधित होने वाले, जल्दवाज और अपने कारे में तत्पर रहने वाले होते हैं ये उच्च अभिलासी, उच्च अस्तर की आजीवी का प्राप्त करने वाले और अन्वेशन के कारियों में रुची रखने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सुर्य और केतु की स्थिति अनकूल रही, तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज सिंह रासी में चलते रहेंगे, जिसके रासी स्वामी सूर्य देव हैं ऐसे जातकों की 27 दिन बाद फिर इसी नक्षत्र में गंड मूल शांती करानी चाहिए मेश रासी वाले जातकों के मन में चल रहें, अंतरदंद और मानसिक उथल पुथल से रहात मिलेगी चंद्रमा पांचमे घर में चल रहे हैं, आपकी कोशिस और रात्मिश्वास से रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे तार्किक छमता बढ़ेगी और नई कार्जोजिनाओं का बिस्तार होगा साजेदारी सफल रहेगी और आर्थिक लाव बना रहेगा खुशाली और पारिवारिक प्रेणा बनी रहेगी अच्छे कामों में पूजी निवेश और बच्चों के भविसे पर खर्च की संभावना बनती है कुछ मामलों में आलस या अवरोध की इस्तिती पैदा हो सकती है बिद्यार्थी उर्जावान महसूस करेंगे और अपने सामान के प्रती सावधान रहें आज चंद्रमा ब्रिश रासी से चोथे भाव में चल रहे हैं आपकी सक्करियता और कारे छमता ब्यावसाईक उद्देश के साथ ही घर ग्रियस्ति के भी रचनात्मक कारियों के प्रती केंदित होगी थोड़ी बहुत रुकावटों के बावजूद भी आप अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे बौधिक छमता और प्रबल दिढ़ इच्छा सकती आपके हर काम को आसान और सुविधाजनक रूप में बदल देंगे नई कार्योजनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारेकरम के लिए समय अनुकूल रहेगा और स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखे मिथुन राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा भावनात्मक लगाव बढ़ेगा ग्यावसाइक पक्ष की अनुकूलता बनी रहेगी सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा आपके प्रयास और आत्म विश्वास से आर्थिक निवेश की कई लावकारी योजनाएं सामने आएंगी पारिवारिक प्रियोणा और पत्मी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए सिछा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी संतान संबंधी सोख समाचार मिल सकता है वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनपूल रहेगा करकराशी के जातक मानसिक रूप से खुश और उत्साहित महसूस करेंगे आर्थिक लाव के कई आउसर मिलते जाएंगे सामाचिक मानपतिष्ठा बढ़ी रहेगी और सम्मानित किये जाएंगे चंद्रमा का केदू के नक्षत्र में होना और मंगल का सहयोग नई कार्योजनाओं के बिस्तार में सहायक होगा संतान वा आर्थिक पक्ष अनकूल है सिक्षा प्रत्योगता के छेत्र में सफलता मिलेगी साजेदारी के कामों में सावधानी अपेक्षीत है सत्रूप अच्छ हावी रहेगा मगर पारिवारिक सुख संतुष्टी महसूस करेंगे सिंग रासी के जातक मानसिक रूप से उरजावान महसूस करेंगे और रचनात्मक क्रियासीलता बनी रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए खास तोर से पेट संबंधी मामलों में दिक्कत हो सकती है ब्यावसाईक अनुकूलता बनी रहेगी और नय लक्ष निल्धारित होंगे संबंधीत मामलों में अचानक यात्रा एकायोग संभावित है आर्थिक निवेश के लिए समय अनुकूल है परिवार में आनंद और खुशी का माहौल बना रहेगा नीजे संबंध प्रगाड होंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में ब्रिद्धी होगी शिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास अधिक करना पड़ेगा कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्ध आठवे भाव में चल रहे हैं और चंद्रमा बारह में भाव में अतियात्म विश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर्क करने की प्रवरित्ती बढ़ेगी मगर ब्यावसाइक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा भविस्व में अपने कारेच छेत्र में सफल रहेंगे सकारात्मक प्रयास को और गर्ती देने की आवस्टता होगी मित्रों और सहयोगीों से अनुकूलता बनी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म कर्म और मित्रों पर खर्च की स्थिति संभावित है संतान संबंदी चिन्ता अभी बनी रहेगी सिक्षा प्रत जोगिता में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधी, साउधानी बनाए रखे तुला राशी के जातकों को स्वास संबंधी मामलों में सुधार मिलता जाएगा मगर मन का अंतरबंद आपके कारिछेत्र और उर्जास्तर को प्रभावित करता रहेगा चंद्रमा केतु के नक्षत्र में चल रहे हैं अच्छे काम में वित्य निवेश के लिए सहयोग मिलता जाएगा मगर ब्यावसाईग अनियमितताएं संभावित हैं इसका आपको ध्यान रखना होगा यदि आप सरकारी विभाग में हैं तो भी आर्थिक लेंदेन वो सरकारी कावजात्रों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करना चाहिए संतान संभधी अनकूलता बनी रहेगी अध्यन ध्यापन में आज का दिन सफलता दायक सीद हो सकता है प्रयास जारी रखें ग्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के मन का आंतरदून्द कम होगा मानसिक शांती मिलेगी उर्जा अस्तर में ब्रिधी होगी और कारे छेत्र के विकास और उध्थान की मानसिकता बनी रहेगी जिसमें सरकारी विभाग और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नवीन कारियोजनाओं और साजेदारी के लिए समय अनकूल है अपनी क्रिया सीलता को हर हाल में बरकरार रखे शिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी आर्थिक पक्ष सामान रहेगा पारिवारिक दाईत के प्रती चिंता बढ़ेगी और वैवाहिक मामलों के लिए साम का समय अनकूल रहेगा धनु राशिवले जातकों की आराम पसंद मानसिक्ता और यात्रा देशाटन की प्रभृत्ति बनी रहेगी बोधिक छमता का विकास होगा और पारिवारिक पेरणा लाफदायक रहेगी नए प्रस्ताव सामने आएंगे साज्य दारी सफल रहेगी विवादों के निप्टाने का योग बनता है शिक्षा प्रत योगजा में सफलता मिलेगी और संतान संबन्धी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा पारिवारिक उद्देशों की पूर्टी में भी मन लगया रहेगा धार्मिक भावना में व्रिधी होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं मकर राशिके जात्कों की सक्रियता बनी रहेगी और कारी रोजनाओं में सफलता हासिल होगी आर्थिक लावसा माने रहेगा कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलता रहेगा लोग प्रियता बढ़ेगी और प्रशंशा के पात्र बनेंगे सासन सत्ता और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा उन्नती का दौर जारी है कारे च्छेत से संबंधित यात्रा संभावित है मगर कभी कभार संतान संबंधी चिंता मन में नकारात्मक भावों का आना और आत्मिश्वास में कमी की संभावना भी बनती है सिक्षा प्रद्योगिता में सफवता मिलेगी साथ ही अपने स्वास पर आवस्षक सावधानी बनाए रखें कुम्बराशी के जात्कों के लिए आज का दीन की शुरुवार मिले जुले मानसिक प्रभाव से होगी मगर कुछ समय बाद कारे उर्जा और रचनात्मक प्रयासों में बृध्धी होगी नई कार्योजिनाव में कुछ विश्यों पर प्रयास करेंगे जो की आर्थिक पच्छ के लिए लाफ दायक होगा धन संबन्धी मामलों में अचानक लाफ संभव है साजयदारी सफल रहेगी और रुके हुए काम संपन होंगे सासन सब्दाव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा अध्यन अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मिन राशी वाले जातकों के दिन्चर्या में आलस और अकर्मन्यता संभावित है चंद्रमा के छठने और केतु के नक्षत्र में होने से मानसिक गद्रता, नकारात्मक विचावों का पैदा होना और कारे छेत को नजर अंदाज करने की प्रबृत्ती बनी रहेगी आत्मिश्वास और सक्रियता कम होने से रचनात्मक कारियों में बाधा संभावित है हाला कि ब्यावसाई का नकूलता बनी रहेगी आठिक प्रक्षाप के मेहनत और क्रियाशिलता के अंसार बना रहेगा विभागी अधिकारियों से सहयोग वालाव मिल सकता है अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें साथ ही साथ संबंधि में से साउधानी रखनी चाहिए आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाशिवाए